वाकई में काफी अच्छी मेंदी है और इसके रिजल्ट भी काफी अच्छे आए हैं तो इस हाई फ्रेंड नमस्कार मेरा ना सची नागरवाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नट्राश्छापी आज मैं आपके लिए मेंदी के प्रोड़क्ट लेकर आया हूँ कुछ मेंदी के प्रोड़क्ट काफी अच्छी मेंदी है मःचुर मैं आपको पहले से लिए वाधा हूँ यह मेंदी आपके नेर्बाइ मिल debout हो तो जरूर डिमांड करना हमारे वरोसे आप जरूर एक बार यूज करना काफी अच्छा ब्रांड है मशूर के नाम मशूर से करना मंधी परिइस और आपको बेस्ट करने का वादा भी देती है इसलिए हमने का पर हमारे लोगों उपर लगा रखा है यह मेहंदी है 40 रूपी है 80 ग्राम का पाउच पाउच है ये मेरे पास मैं 35 में तो देता हूँ मैं अपने अगर कोई 3 पैकेड भी लेता है तो 100 रूपिज में तेता हूं, अगर कोई 12 पैकेड लेता है तो और भी थोड़ा कम हो जाता है उसका रेट, ठीक है, तो आप ज़रूर यूज करना और आपके आस पास ज़रूर डिमांड करना मश्वर महंदी, और यह एक मेर पास महंदी आ ही है सरताज पिछले तीन-चर दिन से न हम इस पर टेस्ट कर रहे थे कैसा है मेंदी और वाकई में काफी अच्छी मेंदी है और इसके रिजल्ट भी काफी अच्छे आये हैं तो इसलिए मैं आज इसका एक वीडियो बना रहा हूं सरताज जैसे कंपनी ने वादा किया था हमस स्ट्रॉंगर स्मूतर शाइनी हेर नैचरल ब्राउन कलर है वीद कंडिशनर है और कफी अच्छा है हमने खुद घर में यूस किया है तो इसलिए इसका रिजल्ट अंको काफी अच्छा है तो इसलिए मैं आपको इसका वीडियो बना रहा हूं और एमर्पी की बात करता हू 40 रुपीज एमर्पी है 80 ग्राम का ही पाउच है लेकिन कलर इससे इसके डार्क कलर है मतलब ये तो मेंदी कलर देती ही देती नैचरल ब्राउन देती है तो ये टार्क डार्क लुपीज में मेरे पास मिलेगी 40 रुपए है तो 30 में मेरे पास मिलेगी बस क्योंकि यह new brand है इसलिए 30 रुपीज में मिल रहा है और जैसे ये popular हो जाएगा तो 35 में हो जाएगा यह तो फिलाल offer price में 30 में मिल रहा है अगर आप चेचे पीस लेते हैं तो 25 रुपीज में दे दूंगा मैं सरताज महंदी ऐसा नहीं कि आप अपने आसपास भी आप दिमांद कर सकते हैं नहीं मिलता है तो नट्रा से यूज किये काफी अच्छा ही है और आप हमसे हमेशा जुड़े रहेंगे यह नट्रा शौपी का वादा आया आपसे ओके तो आपको एवन बेस्ट कॉल्टी महंदी चाहिए थोड़ा पैसा ज्यादा जाता है लेकिन कॉल्टी कॉल्टी है ज्यान रखना कॉलेटी कॉलेटी है बेस्ट महंदी है तो अगर आप यूज करना और कमेंड में जुरूर बताना आपको कैसी लगे थैंक्यू धन्यवाद जहीं मुन्य करदा कर दो